मैं डॉक्टर आर पी सिंह आपका अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर राघव आयुर्वेदा शक्ति में स्वागत करता हूँ।
आयुर्वेद में मुसली का यौन शक्ति और शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए कई वर्षों से औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता रहा है। आयुर्वेद के शास्त्रों में मुसली दो प्रकार की बताई गई है, एक सफ़ेद मुसली और दूसरी काली मुसली। दोनों तरह की मुसली औषधि के रूप में बहुत से रोगों में प्रयोग की जाती है। काली मुसली का प्रयोग मूल रूप से यौन शक्ति बढ़ाने और शरीर की मांसपेशियों की दुर्बलता को दूर करने में किया जाता है। साथ ही यह मूत्र या यूरिन संबंधी रोगों के उपचार में भी बहुत फायदेमंद होती है। काली मुसली एक बहुवर्षीय कोमल छूप होती है, जिसकी जड़ फाइबर युक्त मांसल यानी ठोस होती है। काली मुसली स्वाद में हल्का मीठापन और कड़वापन लिए हुए होती है, लेकिन इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह से ही इसको लेनी चाहिए। काली मुसली के पत्ते ताड़ के पत्तों की तरह होते हैं। पीले रंग के फूलों के कारण इसको स्वर्ण पुष्पी या हिरण्य पुष्पी भी कहते हैं। इसकी जड़ें बाहर से मोटी एवं काले भूरे रंग की तथा अंदर से सफ़ेद रंग की मांसल या तंतुयुक्त होती हैं। आयुर्वेद के अनुसार काली मुसली चिपचिपाहट युक्त वात पित्त को कम करने वाली और कफ को बढ़ाने वाली होती है। काली मुसली यौन शक्ति बढ़ाने वाली, शरीर का बल बढ़ाने वाली और शरीर के सभी तत्वों को पोषण देने वाली होती है। इसके अलावा यह जलन, थकान, पाइल्स में भी बहुत अच्छा काम करती है। काली मुसली रक्त को दूषित करने वाले तत्वों को नष्ट करने वाली होती है, अर्थात ये रक्त को साफ करने वाली होती है। काली मुसली की जड़ वाजीकारक, यौन यानी यौन शक्ति बढ़ाने में मददगार और मूत्र रोग में लाभकारी होती है। साथ ही ये शक्तिवर्धक, बुखार, संग्रहणी या दस्त, आंतों की कमजोरी, पाइल्स, रक्त संबंधी बीमारियां, शुक्रमेह में भी लाभकारी है। मधुमेह या डायबिटीज़ के कारण होने वाली कमजोरी में इसका अच्छा परिणाम देखने को मिलता है। त्वचा संबंधी रोग जैसे सफ़ेद दाग, लीवर संबंधी रोग जैसे पीलिया और सांस संबंधी बीमारियां जैसे फेफड़ों में सूजन, इन सभी में काली मुसली का प्रयोग कर सकते हैं। अग्निमांद्य यानी कमजोर पाचन शक्ति और उल्टी होने जैसी इच्छा में काली मुसली को देने से लाभ मिलता है। कमर दर्द या संधिशूल या जोड़ों में दर्द से भी वात को कम करने के कारण काली मुसली एक बेहतर औषधि है। आजकल तनाव और भाग दौड़ भरी जिंदगी का सबसे ज़्यादा असर सेक्स लाइफ पर भी पड़ता है, इसलिए कम उम्र में ही आज के युवा शारीरिक कमजोरी की समस्या से जूझने लगते हैं। इसका असर उनकी यौन शक्ति पर भी पड़ता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए काली मुसली एक बेहतर उपाय है, क्योंकि काली मुसली में वाजीकरण का गुण होता है, जो कि शरीर की कमजोरी को दूर करके यौन शक्ति को बढ़ाती है।
आपके लिए समान मात्रा में काली मुसली, गुड़ुची सत्त, केवाच बीज, गोछरू, सेमल, आंवला और शर्करा को घी और दूध के साथ मिलाकर पिएं। और दूसरा एक और तरीका भी है, मुसली कंद एक भाग, मखाना दो भाग, तीन भाग गोछुर के चूर्ण का छिरपा कर मिश्री तथा टंकन मिलाकर तीन सप्ताह तक सुबह गुनगुना करके पीने से सेक्स की इच्छा बढ़ती है। आधुनिक जीवन शैली और गलत खानपान का बुरा असर संतान को पैदा करने की क्षमता पर पड़ रहा है, जिसके कारण शुक्राणुओं की संख्या और गुणवत्ता में कमी हुई है और इस समस्या को दूर करने में काली मुसली एक बेहतर उपाय है। काली मुसली का सेवन दूध के साथ करने पर जल्दी ज़्यादा फायदा पहुंचता है। दो से चार ग्राम काली मुसली जड़ के चूर्ण का दूध के साथ सेवन करने से शुक्र दोष में लाभ मिलता है। शीघ्र पतन की समस्या आज की युवा पीढ़ी की आम समस्या है और काली मुसली इसको दूर करने में अच्छा उपाय है। शीघ्र पतन रोकने के लिए आपको एक ग्राम मुसली चूर्ण में मिश्री मिलाकर खाने से शीघ्र पतन तथा वीर्य विकार आदि दोष मिटते हैं। दो से चार ग्राम काली मुसली के चूर्ण को गाय के घी में मिलाकर खिलाने से वीर्य की पुष्टि होती है। काली मुसली तथा उंटंगन के चूर्ण को मिलाकर दो से चार ग्राम में सेवन करने से शरीर तथा वीर्य की पुष्टि होती है। काली मुसली मूत्र संबंधी बीमारियों में एक कारगर औषधि है। मूत्र संबंधी बीमारी में बहुत तरह की समस्याएं होती हैं, जैसे मूत्र करते समय दर्द या जलन होना, मूत्र कम मात्रा में आना। इस प्रकार की सभी समस्याओं में काली मुसली बहुत ही लाभकारी साबित होती है, क्योंकि इसमें मूत्रल यानी डायूरेटिक गुण पाया जाता है। काली मुसली के दो से चार ग्राम चूर्ण में पाँच ग्राम मिश्री मिलाकर तथा तीन बूंद चंदन चंदन तेल डालकर दूध के साथ सुबह शाम पीने से मूत्र संबंधी रोगों में लाभ मिलता है। मूत्रघात में रुक रुक कर पेशाब होता है, जिसके कारण असहनीय दर्द और पीड़ा को सहना पड़ता है। इससे राहत पाने के लिए 10 से 15 मिली काली मुसली के काढ़े का सेवन करने से मूत्रघात में लाभ होता है। किडनी के दर्द से आराम पाने के लिए काली मुसली का सेवन करना चाहिए। एक से दो ग्राम काली मुसली चूर्ण में पाँच मिली तुलसी तेल का रस मिलाकर खाने से वृक्कशूल में लाभ होता है। अगर ज़्यादा मसालेदार खाना, पैकेज्ड फूड या बाहर का खाना खा लेते हैं और आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर होती है, हो जाती है, तो आपको पेट संबंधी समस्याएं जैसे अतिसार या दस्त हो सकता है। ऐसे में काली मुसली का उपयोग आप इस समस्या को रोकने के घरेलू उपाय के रूप में कर सकते हैं। एक से दो ग्राम काली मुसली की जड़ के चूर्ण को छाछ के साथ सेवन करने से अतिसार में लाभ होता है।
अक्सर मसालेदार खाना खाने या असमय खाना खाने से पेट में गैस हो जाने पर पेट दर्द की समस्या होना आम बात है। काली मुसली का सेवन पेट दर्द दूर करने के लिए भी फायदेमंद है। एक से दो ग्राम काली मुसली चूर्ण में 500 मिलीग्राम दालचीनी चूर्ण मिलाकर सेवन करने से उदरशूल कम होता है। अगर मौसम के बदलाव के कारण खांसी से परेशान है और कम होने के नाम ही नहीं ले रहा है तो काली मुसली से इसका इलाज किया जा सकता है। इसके लिए इदगुडी फल का छिलका, छोटी कटेरी, बड़ी कटेरी, तालमूली, मंसिला तथा कपास की गुठली के चूर्ण की बत्ती जैसा बनाकर घी में भिगोकर धूम्रपान करने से खांसी में लाभ मिलता है। अस्थमा या दमा एक ऐसा रोग है जो अक्सर मौसम के बदलाव के कारण गंभीर अवस्था में चला जाता है। इससे राहत दिलाने में काली मुसली के फायदे औषधि के रूप में बहुत काम आती है। इसके लिए काली मुसली के जड़ की छाल को 500 मिलीग्राम पान में रखकर खाने से दमा में लाभ मिलता है। आजकल के तरह तरह के नए नए कॉस्मेटिक प्रोडक्ट की दुनिया में त्वचा रोग होने का खतरा भी दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, जिसमें त्वचा का रूखापन और खुजली होना एक आम समस्या है। काली मुसली के द्वारा बनाए गए घरेलू उपाय चर्म या त्वचा रोगों से निजात दिलाने में असर और मददगार है। काली मुसली को पीसकर लेप बनाने से खुजली आदि त्वचा संबंधी बीमारियों में लाभ मिलता है। चेहरे पर उम्र बढ़ने के साथ साथ चेहरे पर झुर्रियाँ आना एक बड़ी समस्या है। इस समस्या से आप काली मुसली के प्रयोग से घर पर ही निजात पा सकते हैं। काली मुसली की जड़ को बकरी के दूध में पीसकर मधु मिलाकर चेहरे पर लेप करने से झाइयाँ और झुर्रियाँ दोनों खत्म हो जाती हैं तथा मुख क्रांति की वृद्धि होती है। युवा पीढ़ी की सबसे बड़ी समस्या मुहासों का होना, इसमें काली मुसली एक अच्छा उपाय है। काली मुसली का जड़ का पेस्ट बना लें और उसको मुहासों पर लगाएं, इससे जल्द आराम मिलता है। अगर त्वचा पर कहीं कट या छील गया हो तो काली मुसली के प्रंद चूर्ण को इस प्रभावित स्थान पर बुरकने से रक्तस्राव, ब्लीडिंग रुकता है तथा घाव जल्दी भरता है। अगर शरीर पर किसी प्रकार का घाव ठीक से और जल्दी से नहीं भरता तो काली मुसली के पत्तों को पीसकर लेप करने से घाव जल्दी ठीक हो जाता है। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ कान से कम सुनाई पड़ने लगती है। इसके लिए एक ग्राम मुसली चूर्ण तथा एक ग्राम बाकुची चूर्ण को मिलाकर सेवन करने से बाधिर्य में लाभ मिलता है। अगर कान संबंधी बीमारियों से परेशानी है तो काली मुसली के फायदे का उपचार के रूप में लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए मुसली के रस या मुसली के काढ़े से तिल तेल को पकाकर छानकर एक से दो बूंद तेल को कान में डालने से कान संबंधी रोगों में आराम मिलता है।
काली मुसली के दो से चार ग्राम चूर्ण को 100 मिलीग्राम मिश्री मिले हुए दूध में मिलाकर पीने से सुजाक में लाभ मिलता है। अगर किसी कारणवश हड्डियां कमजोर हो गई हों और यदि हड्डी टूट गई हो तो हड्डियों को मजबूत, मजबूती देने और टूटी हुई हड्डी को जल्दी जोड़ने में काली मुसली एक बेहतर उपाय है। काली मुसली के चूर्ण में अतसी तेल अतसी तेल मिलाकर टूटे स्थान पर लगाने से लाभ मिलता है। आयुर्वेद में काली मुसली के जड़ का ही औषधि के रूप में इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। बीमारी के लिए काली मुसली के सेवन और इस्तेमाल का तरीका पहले ही बताया गया है। अगर आप किसी खास बीमारी के इलाज के लिए काली मुसली का उपयोग कर रहे हैं तो आयुर्वेदिक चिकित्सक से ज़रूर सलाह करें। इसके लिए दो से चार ग्राम चूर्ण या 10 से 15 मिलीग्राम काढ़े का सेवन आप प्रतिदिन कर सकते हैं। धन्यवाद।